हे गाइस अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. I hope आप सब ठीक होंगे। तो आज हम बनाने वाले हैं Mutton Chana Boti. तो चलिए इसकी रेसिपी देखना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ये आधा किलो गोश्त ले लेंगे। इसे इस तरह से छोटे छोटे चना बोटी के साइज़ जितना कट कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से इतने छोटे छोटे पीसेस कट कर लेंगे। और अब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट एक चम्मच डालेंगे, पाव चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और दो चम्मच, दो छोटे चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे, ये ऑप्शनल है। और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, तीखी वाली मिर्ची है ये। और एक चम्मच धनिया पाउडर ऐड करेंगे। और ये धनिया और पुदीना मिक्स है। और ये चार से पाँच हरी मिर्च और ये जावित्री। अब हम इसमें ये ऐड कर देंगे। ऐड करके इसमें हम चार चम्मच दही ऐड करेंगे। और अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे। नमक अब आपके टेस्ट के हिसाब से ऐड करें। पाव चम्मच गरम मसाला पाउडर भी ऐड कर देंगे। और अब हम इसे मिक्स करके मैरिनेट करने आधे घंटे के लिए रख देंगे। उसके बाद हम एक कुकर में दो से तीन चम्मच तेल ऐड करेंगे। एक बड़ी इलायची, एक छोटा दालचीनी का टुकड़ा, दो छोटी इलायची, दो लौंग और दो मीडियम साइज़ की प्याज ऐड करेंगे। प्याज ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे पूरी तरह से cook नहीं करेंगे। इसे सिर्फ पिंकिश ऐसा कलर हो जाए, प्याज जो है जब सॉफ्ट हो जाए तब इसमें हम हमारा मैरिनेटेड जो गोश्त था वो इसमें ऐड कर देंगे। ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके अब हम इसमें जो मसाला था मैरिनेटेड किया हुआ बाउल में, उसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसमें ऐड कर देंगे। ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पानी आप लोग इसमें नहीं भी डालेंगे तो चलेगा, क्योंकि इसका पानी ऑलरेडी निकलेगा। और उसके बाद कुकर का लिड लगाकर हम एक सीटी जब आ जाए उसके बाद पंद्रह मिनट तक स्लो करके पका लेंगे, ताकि गोश्त जो है पूरी तरह से गल जाए, cook हो जाए। देखिए पंद्रह मिनट बाद हम खोलेंगे और गोश्त जो है हमारा पूरी तरह से पक गया है। ये देखिए इसका पानी कितना निकला है। अब हम इसे गैस की फ्लेम हाई करके पानी जो है पूरा सुखा लेंगे। ये देखिए पानी जब सूख जाए तो इसे अच्छे से भून लेंगे। दो से तीन मिनट तक अच्छे से भून लेंगे।
भूनने के बाद इसमें हम थोड़ा नमक कम लगा था तो इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे। आप लोग भी एक बार लास्ट में चेक कर ले। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस की फ्लेम बंद करके इसमें हरा धनिया ऐड कर देंगे। हरा धनिया ऐड करके भी इसे मिक्स कर लेंगे और इसे हम डिश आउट कर लेंगे। और अगर आप लोगों को हमारी रेसिपीज़ ऐसी अच्छी लगी तो like, share, comment and subscribe करना ना भूलें और बेल आइकन पर भी क्लिक करना ना भूलें ताकि आप लोगों को जो हमारी नोटिफिकेशन सारी रेसिपीज़ की मिलती रहे। ये देखिए गोश्त माशाल्लाह से कितना अच्छा गल गया। अल्लाह हाफिज़।